अभी हम देखेंगे कि बॉयलर वाटर में जो एक्यूमुलेशन ऑफ pressure test होता है वो कैसे होता है, वो क्यों होता है। बॉयलर वाटर में जो एक्यूमुलेशन ऑफ pressure test होता है, जो अपना सेफ्टी वाला है वो तीन परसेंट के ऊपर लिफ्ट हो जाता है। तो अगर फिर भी ये लिफ्ट हो जाता है, फिर भी उसके बाद भी बॉयलर में प्रेशर बढ़ता जाता है, क्योंकि थोड़ा थोड़ा वो प्रेशर बढ़ता जाता है। तो दे वहाँ पे एक कंडीशन है, अगर प्रेशर बढ़ भी रहा है तो वाटर ट्यूब बॉयलर में दस मिनट के अंदर ये प्रेशर सात मिनट के अंदर ये प्रेशर दस परसेंट से ऊपर नहीं बढ़ना चाहिए, और स्मोक ट्यूब बॉयलर में पंद्रह मिनट के अंदर ये दस परसेंट से ऊपर बढ़ना नहीं चाहिए। तो ये कंडीशन है। तो वही कंडीशन चेक करने के लिए अगर ये कंडीशन फेल हो जाता है तो ये अपना टेस्ट फेल हो जाता है, ये बॉयलर का accumulation of pressure test fail हो जाता है। तो ये टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, सफिशिएंट लेवल ऑफ वाटर पानी ले लेते हैं हम बॉयलर में सफिशिएंट, क्योंकि बीच में टेस्ट के बीच में पानी ख़त्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो टेस्ट वहीं पे रोकनी पड़ेगी। उसके बाद हम एच पी कटआउट को बाईपास करेंगे, क्योंकि अगर एच पी कटआउट ऑन रहेगा तो बीच में ही जब प्रेशर उतना बढ़ेगा तो कटआउट कर देगा और बॉयलर का फायरिंग बंद हो जाएगा। तो एच पी कटआउट हम बाईपास करेंगे। Then उसके बाद जो मेन स्टीम स्टॉप वाला है उसको क्लोज़ करेंगे, क्योंकि हमें स्टीम कंज्यूम नहीं करना, बॉयलर का प्रेशर बढ़ाना है। फिर उसके बाद हम बॉयलर को फुल फोर्स से फायर करना स्टार्ट करेंगे और ये कंडीशन चेक करेंगे for water tube boiler under seven minutes it should not go more than ten percent and for smoke tube boiler in fifteen minutes the pressure should not go above ten percent. तो ये होता है boiler accumulation of pressure test of boiler. और इसमें कंडीशन है, अगर वाटर का लेवल लो आता है बीच में प्रेशर के टेस्ट में, प्रेशर टेस्ट के बीच में, तो हमें सडनली वो टेस्ट स्टॉप करना है, नहीं तो कोई भी प्रॉब्लम में फंस जाओगे।